गुड मॉर्निंग फ्रेंज मेरा नाम गौरांग गोविंद है और मेरा एक्सपीरियंस जो है वो रीटेल इंडस्ट्री से रहा है और मेरी कंपनी का नाम है cgabrands.com जो की बिजनस कंसल्टिंग में है रीटेल, स्टार्टप, e-commerce and small and medium enterprises में हमने एक सीरीज चालू करी है हमारे उन सारे बिजनस ओनर्स के विए जिसमें मैं कोशिश करूँगा आपको micro, small and medium enterprises के बारे बता हूँ government of India ने msme.gov.in करके जो website बनाई है मैं बताता हूँ कि यह जो msme segment है micro, small and medium enterprises का इसको दो भागों में divide किया गया है पहला है manufacturing enterprises और दूसरा है service enterprises manufacturing enterprises के अंदर वो सारी companies आती है जो products को factory में बना रही है और जो services आती है वो basically हम उसे B2B business में भी कह सकते हैं या कोई ऐसा service जिसके अंदर वो एक value addition create करते हैं ताकि दूसरी company को वो product उनके product में बनाने के लिए वो service के तौरबे यूज़ हो सके इस तरह से वो service enterprise में आ जाता है basically जो manufacturing sector है उसमें तीन तरह को से divide किया हुआ है micro enterprises, small enterprises and medium enterprises. Micro enterprises के अंदर जो उसकी definition है it should not exceed 25 lakh rupees. Micro enterprises जो होते हैं कि 25 lakh से ऊपर के नहीं होने तो 25 lakh से नीचे के होने चाहिए. और जो small enterprises होते हैं वो 25 lakh से लेकर के 5 करोर तक आते हैं अगर 5 करोर से ज्यादा के नहीं होने चाहिए. अगर जो medium enterprises होते हैं वो 5 करोर से लेते हैं और वो 10 करोर तक जाते हैं. इसी तरह जब हम the service sector में बात करते हैं तो micro enterprises के बोलते हैं तो दोस्तों ये एक बहुत छोटी सी information मैं आज आपके साथ share कर रहा हूँ और मेरे podcast और इस subject के उपर होंगे और जैसे जैसे मैं इसको understand करूँगा मैं आपको भी explain करूँगा ताकि इसका आप पूरी तरीके से benefit उठा सके दुबारा से मैं मेरा नाम गौरांग गोविन है मैं एक business consultant हूँ cgabrands.com में और मेरी कोशिश यही रहती है कि कैसे एक business को strategize करके हम execution के साथ successful बना सके तो दोस्तों आज के लिए इतना ही धन्यवाद और आपका समय लेने के लिए thank you very much और इस तरह से मैं आगे भी वीडियो आपके लिए आपके साथ share करता रहूँगा thank you very much